Khalistan समर्थक संगठन सिख फॉर जस्टिस ने भारत के खिलाफ एक और बड़ी साजिश रची है। सिख फॉर जस्टिस के सरगना Gurpatwant Singh Pannu ने एक बार फिर पंद्रह अगस्त पर रंग में भंग डालने की साजिश रची है। इसके लिए पन्नू ने किसान आंदोलनकारियों और उनके समर्थकों को भड़काने की साजिश रची है। पन्नू चाहता है कि किसान आंदोलन की आड़ में दिल्ली में ऐसा हंगामा हो कि प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले से झंडा नहीं फहरा सके।
किसान आंदोलन के दौरान लाल किले पर जिस तरह हंगामा हुआ था, एक बार फिर कुछ वैसा ही माहौल बनाने की साजिश रची गई है। इसके पीछे सिख फॉर जस्टिस के सरगना और खालिस्तान समर्थक जी एस पन्नू का शातिर दिमाग है। इसके लिए पंद्रह अगस्त जैसे पवित्र तारीख को चुना गया, जिस दिन आजादी का जश्न मनाने और देशवासियों को संदेश देने के लिए खुद प्रधानमंत्री लाल किले पर मौजूद होते हैं। देश की खुफिया एजेंसियों को इसकी भनक लग गई है, इसलिए पन्नू की साजिश का अमल में आना नामुमकिन ही है। खुफिया एजेंसियों के मुताबिक पन्नू ने पंद्रह अगस्त को तिरंगा फहराने से प्रधानमंत्री मोदी को रोकने के लिए साजिश रची है। सिख फॉर जस्टिस संस्था ने किसान आंदोलनकारियों और उनके समर्थकों को हजारों ट्रैक्टरों के साथ दिल्ली की सड़कों को जैम करने को कहा है। इसके अलावा पन्नू ने पंजाब, कश्मीर, असम और महाराष्ट्र के किसानों को तिरंगा न फहराने को कहा है। सिख फॉर जस्टिस की साजिश लोगों की भावनाओं को भड़काना है। इससे पहले इसी साल छब्बीस जनवरी को हुई लाल किला हिंसा मामले में भी सिख फॉर जस्टिस का हाथ सामने आ चुका है। उस वक्त भी किसान आंदोलन की आड़ लेकर संगठन ने देश का माहौल बिगाड़ने की कोशिश की थी।
कुछ दिन पहले भी सिख फॉर जस्टिस ने तिरंगे का अपमान करने वाले और प्रधानमंत्री की तस्वीर वाले विवादित बयान दिए थे। बताया गया कि सिख फॉर जस्टिस बंगाल, पंजाब और कश्मीर में देश विरोधी ताकतों को इकट्ठा कर भारत के टुकड़े करने के सपने देख रहा है। चूंकि पंद्रह अगस्त बड़ा मौका है, ऐसे में दुनिया भर में भारत को बदनाम करने के लिए पन्नू की नजर स्वतंत्रता दिवस पर है।
खुफिया एजेंसियों को पता चला है कि सिख फॉर जस्टिस के पन्नू ने फिर से हिंसा का ब्लूप्रिंट तैयार किया है। जिस तरह छब्बीस जनवरी को ट्रैक्टर रैली के जरिए हंगामा किया गया और लाल किले पर धार्मिक झंडा फहराया गया, उसी तरह इस बार देश के अलग अलग हिस्सों में स्वतंत्रता दिवस पर माहौल बिगाड़ने की साजिश है। इसी मकसद से सिख फॉर जस्टिस ने हिमाचल प्रदेश के भी कई नेताओं को धमकी भरे संदेश भेजे हैं। खुफिया एजेंसियों के मुताबिक अमेरिका में रहने वाले खालिस्तानी आतंकी पन्नू ने पहले से रिकॉर्ड किए गए फोन कॉल हिमाचल प्रदेश के कुछ पत्रकारों और नेताओं को भेजे। छप्पन सेकंड के ऑडियो संदेश में पन्नू ने हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को पंद्रह अगस्त को तिरंगा ना फहराने देने की धमकी दी है। ऐसी ही धमकी बी जे पी के अध्यक्ष जे पी नड्डा को भी दी गई।
कुछ दिन पहले मुझे जो एक संदेश प्राप्त हुआ था जिस पर एफ I R भी दर्ज हुई है और बाकी की तफ्तीश, बाकी सारी इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस उसमें आगे है।
और आज मुझे इस बात को लेकर के हैरानी है कि उसी तरह की एक और कॉल जिसमें श्री जगत प्रकाश नड्डा, जो भारतीय जनता पार्टी के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका नाम भी जोड़ा गया है हमारे नाम के साथ कि अगर इस प्रकार से तिरंगा झंडा फहराने की कोशिश करेंगे तो उसमें उस सिलसिले में उन्होंने धमकी के रूप में अपनी बात कही।
इसके अलावा आम लोगों से भी पंद्रह अगस्त को झंडा नहीं फहराने और घरों से बाहर न निकलने की अपील की गई। ऑडियो संदेश में यह भी कहा गया था कि पंजाब के बाद वो हिमाचल में भी कब्जा करेंगे, क्योंकि हिमाचल का कुछ क्षेत्र पहले पंजाब का हिस्सा था।
हिमाचल प्रदेश पुलिस ने खालिस्तानी आतंकी पन्नू के खिलाफ I P C, U A P A और I T act की विभिन्न धाराओं के तहत देशद्रोह का केस दर्ज किया और इसके अलावा पुलिस ने मामले की जांच भी शुरू कर दी है। चूंकि मामला गंभीर है, इसलिए सुरक्षा बल ने देश के कई संवेदनशील इलाकों में निगरानी।